हेलो स्टूडेंट्स, क्या आप भी maths Olympiad की तैयारी कर रहे हैं? तो फिर ये क्वेश्चंस आपके लिए हैं और ये olympiad में आया हुआ क्वेश्चन है। तो इसकी आज हम दो तरीके से इस क्वेश्चन को करने की कोशिश करेंगे। एक तो हमारा शॉर्ट ट्रिक मेथड से, ठीक है, और दूसरा अपना जो ट्रेडिशनल मेथड है उससे करेंगे, ठीक है, इन क्वेश्चंस को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं शॉर्ट ट्रिक मेथड से आपको ये करा रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन में आप देख रहे होंगे हमारे पास दो इक्वेशन है, सिक्स की पावर एक्स प्लस सिक्स की power y is equal to forty two और x plus y is equal to three, और आपको x और y की वैल्यू फाइंड यहाँ पर करनी है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहला तो जो इसमें मेथड मैं आपको बताने वाला हूँ वो है आपका शॉर्ट ट्रिक के लिए हिट एंड ट्रायल मेथड। कौन सा? हिट एंड ट्रायल, ठीक है। हिट एंड ट्रायल मेथड जो कि आप इसमें इजीली अप्लाई कर सकते हैं। तो आप x और y की ऐसी वैल्यू सोचिए, आप जीरो से स्टार्ट कर सकते हैं सोचना, जीरो वन टू थ्री इस तरीके से आप सोच सकते हैं वैल्यूज को। तो मैं अगर सिक्स की वैल्यू यहाँ पर जीरो रखता हूँ, ठीक है, और y में x की वैल्यू जीरो और y, y की वैल्यू और मैं वन रखता हूँ, तो आप देखेंगे कि किसी भी कंडीशन में फोर्टी टू नहीं आएगा। तो इसका मतलब जीरो और वन तो नहीं ले सकते। हम लोग क्या करेंगे, सिक्स की वैल्यू अगर वन ले लेता हूँ और सिक्स की वैल्यू टू ले लेता हूँ, तो देखिए ये कितना हो जाएगा। यहाँ पर x की वैल्यू वन और y की वैल्यू अगर मैं टू ले लेता हूँ तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सिक्स प्लस थर्टी सिक्स। तो आप देखिए क्या ये फोर्टी टू और फोर्टी टू इक्वल आ रहा है? हाँ जी, बिल्कुल इक्वल आ रहा है। इसका मतलब यहाँ पर वैल्यू सेटिस्फाई कर जाएगी, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि x की वैल्यू इस हिट एंड ट्रायल के अकॉर्डिंग x की वैल्यू वन ले सकता हूं और y की वैल्यू मैं टू ले सकता हूं, जिससे कि मैं इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा हूं। और सेकंड इक्वेशन भी देखिए सेटिस्फाई हो रही है इससे, x की वैल्यू वन, y की वैल्यू टू, तो टू प्लस वन थ्री होता है, तो यहाँ भी सेटिस्फाई करके दोनों इक्वेशन से सेटिस्फाई करेगी। इसका मतलब x की वैल्यू वन और y की वैल्यू टू हम ले सकते हैं। और इसकी दूसरी वैल्यू ये भी हो जाएंगी, x की वैल्यू अगर टू ले लेता हूं, y की वैल्यू वन ले लेता हूं, तब भी वही चीज होगी, क्योंकि यहां पर आप x की वैल्यू टू रखिए, y की वैल्यू वन रखिए, तब भी फोर्टी टू हो रहा है, और यहां पर आप x की वैल्यू टू रखिए, y की वैल्यू वन रखिए, तब भी यहां पर क्या हो रहा है, थ्री। तो ये दोनों वैल्यूज x और y की यहां पर वैल्यूज होंगी, ठीक है। शॉर्ट ट्रिक मेथड से बच्चों ये क्वेश्चन ऐसे हो सकता है। अब आते हैं हम लोग अपने ट्रेडिशनल मेथड की तरफ, ठीक है। चलिए ट्रेडिशनल मेथड क्या कहता है हमारा देखते हैं। तो देखिए हमारा क्वेश्चन है ये, देखिए क्वेश्चन क्या है कि सिक्स की पावर यहां करता हूं मैं, ठीक है, यहां पर मैं लिख लेता हूं इसको, सिक्स की पावर x प्लस सिक्स की power y is equals to forty two, ठीक है। और दूसरी इक्वेशन जो है हमारे पास वो है x plus y is equals to three. अब देखिए इसमें मैं क्या करूंगा कि इसमें ब्रेक करके तो कोई भी फायदा नहीं होने वाला है।
ठीक है, तो मैं इसमें ये करता हूं जिससे कि x प्लस वाई, मैं ऐसी सिचुएशन बनाऊंगा जिससे कि x प्लस वाई की वैल्यू यहां पे पुट की जा सके। तो उसके लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा कि आ, आप यहां पर ना मल्टीप्लाई कर लीजिए, किसका, multiply by six to the power x on both side, ठीक है। तो देखिए क्या होगा, six to the power x into six to the power x, ठीक है, प्लस इसमें भी होगा six to the power x का, तो six to the power y into six to the power x और forty two into six to the power x. देखिए बोथ साइड में six to the power x का मल्टीप्लाई मैं कर चुका हूं। ओके, अब क्या करना है, ये तो हो जाएगा क्या, six to the power x का होल स्क्वायर प्लस इसको हम सॉल्व करेंगे बेस सेम पावर प्लस, तो six to the power x plus y, और ये क्या हो जाएगा forty two into six to the power x, इसको एज इट इज लिखिए। अब आप देखिए x प्लस वाई की वैल्यू यहां पर क्या है, थ्री, तो आप इसकी जगह पर आप इसको पुट कर सकते हैं। चलिए तो देखिए six to the power x का तो होल स्क्वायर यही है, plus six to the power यहां पर हो जाएगा थ्री और forty two into six to the power x. अब यहां पर देखिए एक चीज कॉमन है six to the power x, अब इसको भी कुछ लेट कर लेता हूं, let six to the power x is equals to a, a let कर लिया मैंने। अब यहां पर पुट कर दीजिए जहां पर six to the power x है, तो ए स्क्वायर प्लस ये हो जाएगा two one six six to the power three, ठीक है, और ये क्या हो जाएगा यहां पर फोर्टी टू इंटू ए। अब forty two a into a को यहां लेके आइए आप, a square minus forty two a plus two one six is equals to zero. आप अब देख सकते हैं कि ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन यहां पर फॉर्म हो जाती है। इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को हम लोग क्या कर सकते हैं, स्प्लिट कर सकते हैं। तो देखिए टू वन सिक्स के ऐसे टू फैक्टर्स हमें फाइंड करने हैं जो कि फोर्टी टू लेके आ रहे हैं, तो वो थर्टी सिक्स और सिक्स ही हो सकते हैं। तो फोर्टी टू को मैं लिख सकता हूं thirty six a minus six a, ठीक है, माइनस माइनस प्लस, तो ये कंडीशन बनेगी, ठीक है, two one six is equal to zero, ठीक है। अब हमें यहां पर दिख रहा है कि यहां पर ना जो इक्वेशन डायरेक्टली अगर हम देखें ये आ रहे हैं फैक्टर और ये दोनों माइनस के हैं ना, तो इसका मतलब ए की वैल्यू थर्टी सिक्स है और दूसरी वैल्यू हो जाएगी सिक्स। आप ये डायरेक्टली निकाल सकते हैं, यहां पर साइन देख लीजिए फैक्टर के क्या साइन आ रहे हैं, ठीक है। यहाँ माइनस माइनस है तो इसलिए प्लस में आ जाएंगी वैल्यूज, और अगर यहाँ प्लस और माइनस होता तो प्लस वाला माइनस होता, माइनस वाला प्लस हो जाता, ठीक है। ये वैल्यूज इस तरीके से आप फाइंड कर सकते हैं। ये हमारे पास आ गई है ए की वैल्यू, ठीक है। अब ए की वैल्यू आ गई है तो अब हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर हमें एक्स वाई की वैल्यू देखनी है। तो देखिए ए हमने किसके इक्वल किया है, ए हमने यहाँ पर six to the power x is equal to a किया है, तो इसमें ही हम वैल्यू उठा के रख देते हैं। तो देखिए six to the power x is equal to thirty six, एक तो दो केस बनेंगे बेटा यहाँ पर, और six to the power x is equal to six, ठीक, यहाँ पर देखोगे तो six to power x is equal to six square, मतलब x की वैल्यू यहाँ पर आप देख रहे हैं टू आ रही है, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो x की वैल्यू वन आ रही है, x की वैल्यू टू और वन। अब आप इसको पुट कर सकते हैं कहां पर, हमारी उस फर्स्ट इक्वेशन में जो कि हम लोगों ने सबसे पहले देखी थी। आई थिंक आपको ये दिख रही होगी यहाँ पर इक्वेशन, तो इस इक्वेशन में पुट कर दीजिए आप, तो ठीक है। जब आप पुट करेंगे बच्चों तो देखिए x की वैल्यू केस वन में अगर वन पुट करते हैं तो देखिए x plus y is equal to three, तो यहाँ पर one y is equal to three, तो देखिए y is equal to एक तो आ गया क्या टू, जब वन का केस है, और अगर हम जब x की वैल्यू टू पुट कर रहे हैं, ठीक है, तो x plus y is equals to three, ठीक है, तो टू पुट करेंगे तो थ्री, तो y की वैल्यू देखिए वन। तो आप देख पा रहे हैं कि हम लोग x की वैल्यू जब वन पुट कर रहे हैं तो उस केस में y की वैल्यू टू आ रही है, और जब x की वैल्यू टू पुट कर रहे हैं तो उस केस में y की वैल्यू वन आ रही है। तो देखिए ये वही आंसर है जो कि हम लोगों ने लास्ट में फाइंड किए थे, राइट। हम लोगों ने शॉर्ट ट्रिक के थ्रू जो फाइंड किए थे, तो ये ये एक हमारी ट्रेडिशनल अप्रोच है, और दूसरा हमारा जो अप्रोच वो शॉर्ट ट्रिक था जो मैंने बताया था हिट एंड ट्रायल मेथड। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। तो इसी तरीके से आप हिट एंड ट्रायल मेथड से आप क्वेश्चंस कर सकते हैं, और मैं shorts video hit and trial methods की और शॉर्ट tricks की डालता रहता हूं, तो इसीलिए चैनल को ऐसे वीडियोस के लिए शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.